इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 laptop में title bar का कलर किस तरह चेंज कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ज़्यादातर laptop या कंप्यूटर में ये जो उदी पट्टी होती है ये ब्लू कलर की ही रहती है। तो आप किस तरह title bar का कलर चेंज कर सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। तो मैं इसे मिनिमाइज़ कर लेता हूँ। title bar का कलर चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, फिर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको पर्सनलाइजेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको कलर्स पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्रीव्यू के नीचे एसेंट कलर। तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो टिक है ये उदय कलर पर है, तो जो आपको सिलेक्ट करना है वो टाइटल कलर हो जाएगा। तो यहाँ पर बहुत सारे कलर हैं, मैं यहाँ से रेड कलर को सिलेक्ट करता हूँ। तो आप देख सकते हैं टाइटल का यानी कि title bar जो है हमारा रेड कलर का हो गया है। उसी तरह मैं यहाँ से ग्रीन सिलेक्ट करता हूँ तो आप देख सकते हैं title bar ग्रीन हो गया है। मैं रेड ही रखता हूँ। तो इस तरह से आप title bar का कलर चेंज कर सकते हैं।